प्रानमंत्रिशी नरेंदर मोदी जी की अध्यक्षिता में यूनियन काबिनेट ने यूनिफाइड पेंशन स्कीम को अप्रूव किया है, इसको अनुमोदित किया है और ये स्कीम अभी आने वाले समय में लागू होगी. इस स्कीम के पांच पिलर्स है, सबसे important विशे था करमचारियों की तरफ से कि हमें assured amount एक चाहिए, जो बहुत logical और वाजिब requirement था. इस demand पे एक methodical way में काम करके और actuarial sciences जो लोग आगे का भविशे का requirement वगेरा compute करने का एक तरीका होता है, जिसको actuarial science बोलते है. उनके साथ मिलके कई तरह के financial models को project करके और सबके साथ मिलके systematic तरीके से 50% assured pension, ये इस UPS का सबसे पहला pillar है. इसके detailing देखनी चाहिए हमें, जो ये amount मिलेगा, वो retirement से पहले के 12 महिनों की average basic pay का 50% होगा. मैं repeat कर रहा हूँ, assured pension का जो amount है, that will be the average of basic pay of 12 months before superannuation. उसका 50% होगा. और इस full pension के लिए जो qualifying age रहे, qualifying service रहेगी, वो रहेगी 25 years. यारे 25 वर्ष तक अगर किसी ने काम किया है, सिवा की है, तो उसको full pension, full pension याने जो ये assured pension का amount है, वो मिलेगा. 25 साल से अगर कम है, लेकिन 10 साल से ज़्यादा है, तो उसमें proportionate pension रहेगी, pro-rata वो pension का amount बनेगा. जो कभी किसी करमचारी की death हो जाए, तो family pension एक बहुत बड़ा spouse के लिए, ये बहुत बड़ी employees की एक requirement थी, demand थी. तो second pillar इस UPS का है, assured family pension. किसी भी करमचारी के demise से पहले, immediately पहले जो pension थी, amount था, उसका 60% मिलेगा, employee के, deceased employee के spouse को. ये second pillar है. Third pillar है, assured minimum pension. कई बार देखा कि service कम होती है, और contribution जितना हुआ है, उससे एक sufficient amount नहीं मिल पाता था. और ये अपने आप में एक बड़ा विशे था, किंदर सरकार के करमचारीों का, और NPS में जुड़े सभी करमचारीों का. इसलिए, एक minimum assured pension.